Good day to all of you. जैसे कि आप सभी जानते हैं कि वीक के पहले दिन आप कुछ नया सीखते हैं और उसके नेक्स्ट क्लास में आप उसका अभ्यास करते हैं। आज आप पिछली कक्षा का रिवीजन करेंगे। आइए अब पिछली कक्षा का रिवीजन शुरू करते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि नंबरिंग एंड बुलेट का उपयोग क्यों करते हैं? अगर आप कोई लिस्ट बनाना चाहते हैं और लाइन के आगे अलग अलग प्रकार के सिंबल लगाना चाहते हैं तो बुलेट्स का उपयोग करेंगे। बुलेट से आप हर एक लाइन के आगे बुलेट्स लगा सकते हैं। अगर आप लाइन के आगे नंबर लगाना चाहते हैं तो नंबरिंग का भी उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं पेज का मार्जिन कैसे सेट करते हैं? अगर आप पेज के मार्जिन सेट करना चाहते हैं तो आप इसके लिए फॉर्मेट मेनू के पेज सब मेनू की मदद से पेज के मार्जिन को सेट कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं फॉर्मेट मेनू के किस सब मेनू की मदद से टेक्स्ट के बैकग्राउंड कलर को चेंज कर सकते हैं? अगर आप टेक्स्ट के बैकग्राउंड कलर को बदलना चाहते हैं तो आप कैरेक्टर सब मेनू के बैकग्राउंड ऑप्शन की मदद से बदल सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं पेज के बैकग्राउंड से क्या होता है? पेज के बैकग्राउंड से आप पेज के बैकग्राउंड को बदल सकते हैं, पेज के कलर को बदल सकते हैं, पेज के पीछे कोई इमेज भी लगा सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि बॉर्डर से क्या होता है? बॉर्डर से आप पेज के चारों तरफ बॉर्डर लगा सकते हैं। इससे पेज के चारों तरफ लाइन आ जाएगी। आप चाहें तो पेज के टॉप और बॉटम में या फिर पेज के लेफ्ट और राइट में बॉर्डर लगा सकते हैं। आप लाइन के साइज को और उसके स्टाइल को भी बदल सकते हैं और लाइन का कलर भी बदल सकते हैं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और बताए गए तरीके से फाइल को ओपन करें। आइए अब देखें आज आप किस किस ऑप्शन का अभ्यास करेंगे। आज आप कैरेक्टर सब मेनू की प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद पैराग्राफ के कुछ ऑप्शन की प्रैक्टिस करेंगे और फिर बुलेट्स और नंबरिंग की प्रैक्टिस करेंगे। उसके बाद पेज के कुछ ऑप्शन की प्रैक्टिस करेंगे। क्या आप सभी ने राइटर की फाइल को ओपन कर लिया है अथवा नहीं? अगर नहीं तो आप पूछ सकते हैं। अब आप सामने दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें। क्या आपने पैराग्राफ को टाइप कर लिया है? अगर नहीं तो जल्दी से टाइप करें क्योंकि आप अब प्रैक्टिस करेंगे। सबसे पहले आप कैरेक्टर सब मेनू की मदद से पूरे पैराग्राफ को सेलेक्ट करके पैराग्राफ के साइज, पैराग्राफ की राइटिंग और ओवरलाइन करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि पैराग्राफ के राइटिंग जो हमने टाइप किया है उसके राइटिंग को कैसे चेंज करते हैं। सबसे पहले आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर कैरेक्टर पर क्लिक करें। उसके बाद फॉन्ट के ऑप्शन को सेलेक्ट करें, या अगर सेलेक्ट है तो उसको छोड़ दें। फिर फॉन्ट के ऑप्शन के नीचे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पर लेकर आएँ और इसे ऐसे नीचे की तरफ ड्रैग करें। यहाँ पे बहुत सारे राइटिंग के अलग-अलग स्टाइल मौजूद हैं। इनमें से जो भी आपको एक अच्छा लगे उसे सेलेक्ट करें और फिर उसे सेलेक्ट करने के बाद ओके लिखे हुए ऑप्शन पर पॉइंटर को लेकर आएँ और फिर क्लिक कर दें यहाँ पे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आपके पैराग्राफ की राइटिंग चेंज हो जाएगा। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि पैराग्राफ के साइज को कैसे बढ़ाते हैं। सबसे पहले आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें। आप सभी अपने पॉइंटर को मेनू बार के फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ, यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जैसे कि एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको फॉन्ट लिखे हुए ऑप्शन पर या टैब, टैब पर क्लिक करना है। उसके बाद साइज लिखे हुए ऑप्शन पर लेके आना है यहाँ पे ऐसे, और उसे ड्रैग करके ऐसे नीचे की तरफ लेकर आएंगे तो जो आपके डिजिट्स हैं या नंबर वह बढ़ते क्रम में आएंगे। तो आप जितने बढ़ते क्रम में जाएंगे आप उनको सेलेक्ट करेंगे तो आपके राइटिंग का साइज उतना बड़ा हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने टेक्स्ट के जो आपने पैराग्राफ टाइप किया है उसके साइज को बढ़ा सकते हैं और फिर ओके लिखे हुए बटन पर क्लिक कर दें, जिससे आपके टेक्स्ट का राइटिंग का साइज बड़ा हो जाएगा। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ओवरलाइन का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पे क्लिक करें। फिर अब अपने पॉइंटर को फॉन्ट इफेक्ट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद अपने पॉइंटर को ओवरलाइनिंग लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे क्लिक करें, उसके बाद इनमें से दिए गए ऑप्शनों में से किसी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करें जो आपको अच्छा लगे। जैसे सिंगल है, double, bold, dotted, dotted bold, आपको इनमें से जो अच्छा लगे उसे सेलेक्ट करें, ऐसे ड्रैग करके नीचे की तरफ, और फिर उसे सेलेक्ट करने के बाद ओके के बटन पर क्लिक कर दें, जिससे कि अब आपके पैराग्राफ के टेक्स्ट के ऊपर लाइन आ जाएगा। तो इस तरह से आप ओवरलाइन का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप इस पैराग्राफ पर कैरेक्टर सब मेनू की मदद से फॉन्ट कलर, स्मॉल कैपिटल और डबल अंडरलाइन करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि अपने जो पैराग्राफ टाइप किया है उसके टेक्स्ट के कलर कैसे चेंज करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ, क्लिक करें, कैरेक्टर पर क्लिक करें। अब इस बॉक्स के अंदर आपको फॉन्ट इफेक्ट के अंदर फॉन्ट कलर लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आना है, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब यहाँ पर क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद कलर का बॉक्स ओपन होगा। अब यहाँ से इसे ऐसे ड्रैग करके नीचे की तरफ लेकर आए। आपको इनमें से जो भी कलर अच्छा लगे उसे सेलेक्ट करें और सेलेक्ट करने के बाद ओके के बटन पर क्लिक कर दें। तो इस तरह से आप अपने फॉन्ट का कलर चेंज कर सकते हैं। अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि आपने जो पैराग्राफ टाइप किया है उसको हम स्मॉल कैपिटल में कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें, फिर अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर क्लिक करें, कैरेक्टर पर क्लिक करें, उसके बाद फॉन्ट इफेक्ट्स के अंदर इफेक्ट्स लिखे हुए ऑप्शन के नीचे यहाँ पे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर आपको स्मॉल कैपिटल लिखे हुए ऑप्शन पे पॉइंटर को लेकर आना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद इस पर क्लिक करना है और फिर आपको ओके के बटन पर क्लिक कर देना है, जिससे कि स्मॉल कैपिटल आपके पैराग्राफ पर अप्लाई हो जाएगा। तो इस तरह से आप स्मॉल कैपिटल का उपयोग कर सकते हैं। वीडियो को देखकर सीखते हैं कि अंडरलाइन का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, यहाँ पे क्लिक करें, उसके बाद कैरेक्टर पर क्लिक करें, अब इस बॉक्स के अंदर आपको अपने पॉइंटर को अंडरलाइनिंग लिखे हुए ऑप्शन पे लेकर आना है, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब यहाँ पर क्लिक करें और इसमें बहुत, इस बॉक्स के अंदर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि single, double, bold, dotted bold, dash. अगर आपको और भी चाहिए तो यहाँ से इसे नीचे की तरफ ऐसे ड्रैग करें और इनमें से जो आपको अच्छा लगे उसे सेलेक्ट करें और फिर ओके के बटन पर क्लिक कर दें। तो इस तरह से आप अंडरलाइन का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप पैराग्राफ सब मेनू की मदद से पैराग्राफ के पहले और पैराग्राफ के बाद में जगह दे के दिखाएं और उसके बाद में पैराग्राफ के पहले वर्ड को ड्रॉप कैप करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि पैराग्राफ के ऊपर या पैराग्राफ के बाद में स्पेस कैसे देते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, फिर फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर पॉइंटर को लेकर आएं, यहाँ पे क्लिक करें, फिर पैराग्राफ लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें। उसके बाद इस बॉक्स के अंदर आप इंडेंट और स्पेसिंग लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करें। अब इस ऑप्शन या इस बॉक्स के अंदर आपको इंडेंट लिखे हुए ऑप्शन में दो ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे कि बिफोर टेक्स्ट और आफ्टर टेक्स्ट। बिफोर टेक्स्ट पर अगर आप करेंगे तो आप पैराग्राफ के पहले स्पेस दे सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ऐसे ऊपर पर क्लिक करेंगे तो ये बढ़ता जाएगा। फिर आप इसे चाहें तो ओके कर दें। देखिए यह आपका स्पेस बढ़ गया। अगर आपको पैराग्राफ के बाद में देना है यहाँ पे, तो इसके लिए फिर से अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए, यहाँ पे क्लिक करें, पैराग्राफ पर क्लिक करें। उसके बाद इंडेंट एंड स्पेसिंग के अंदर आफ्टर टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर यहाँ पे क्लिक करें। जितना साइज रखना है इसको रखें और फिर ओके पर क्लिक कर दें, जिससे कि अब यह यहाँ से हो जाएगा पैराग्राफ कम। तो इस तरह से आप अपने पैराग्राफ के स्पेस के जगह को बढ़ा सकते हैं या कम भी कर सकते हैं। वीडियो को देखकर सीखते हैं ड्रॉप कैप्स ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद पैराग्राफ लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करें। फिर अपने पॉइंटर को ड्रॉप कैप्स लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए, यहाँ पे क्लिक कर दें। उसके बाद डिस्प्ले ड्रॉप कैप्स पर क्लिक कर दें।
उसके बाद आप नंबर ऑफ कैरेक्टर्स को देखें कि आपको कितने वर्ड्स को रखना है या कितने कैरेक्टर को रखना है, क्योंकि हमें एक कैरेक्टर को रखना है तो एक ही रहेगा। लाइंस के अंदर देख लें कि आप कितना बड़ा इसको रखना चाहते हैं या कितने लाइन को कवर करना चाहता है। अगर इसे बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐसे क्लिक करें, अगर कम करना चाहते हैं तो नीचे से ऐसे कम कर लें। अगर आप स्पेस टू टेक्स्ट का उपयोग करना चाहते हैं तो यहाँ से स्पेस टू टेक्स्ट का उपयोग कर सकते हैं। अगर नहीं करना है तो यहाँ से कम कर दें। फिर आप ओके के बटन पर क्लिक कर दें, जिससे देखें कि आपका इस पैराग्राफ का पहला वर्ड कैपिटल सबसे ज़्यादा बड़ा हो गया। तो इस तरह से आप ड्रॉप कैप्स का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप इस पैराग्राफ को दो भागों में बांटें और फिर बुलेट्स और नंबरिंग लगाकर दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि हम बुलेट्स और नंबरिंग का उपयोग कैसे करेंगे। हमें बुलेट्स और नंबरिंग को अलग-अलग उपयोग करेंगे, इसलिए आप इस पैराग्राफ को दो भाग में बांट लें। यहाँ अपने कर्सर को बीच में रखें पैराग्राफ को, या पैराग्राफ के बीच में रखें और फिर एंटर बटन का उपयोग करके नीचे की तरफ लेकर आएं। अब यह दो भाग में बट गया। ऊपर ले जाने के लिए आप माउस या टचपैड का उपयोग करें या कीबोर्ड के एरो की से इसे ऊपर की तरफ लेके आए, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब पहले वाले भाग में आप बुलेट्स लगाएं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पे लेके आना है, यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद बुलेट्स एंड नंबरिंग वाले ऑप्शन पर पॉइंटर को लेकर आना है और फिर क्लिक करना है। अब इसमें से आप देखिए बुलेट्स इंसर्ट करना है, तो आप बुलेट्स वाले ऑप्शन या टैब को सेलेक्ट करेंगे और इनमें से आपको जो भी अच्छा लगे उसे सेलेक्ट करेंगे और फिर ओके कर देंगे। तो इस तरह से आप बुलेट इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ से इसे क्लोज कर दें बुलेट्स लगाने के बाद। अब अपने पॉइंटर को यहाँ पे लेकर आएं नीचे वाले पैराग्राफ या नीचे वाले लाइन में। अब आपको यहाँ पे नंबरिंग लगाना है, तो इसके लिए फिर से अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, क्लिक करें, फिर बुलेट्स और नंबरिंग पर क्लिक कर दें।
अब इस बॉक्स के अंदर आप अपने पॉइंटर को नंबरिंग टाइप पर लेकर आएँ, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे क्लिक करें। अब इनमें से जो भी आपको नंबर का टाइप अच्छा लगे या नंबर के प्रकार जो अच्छे लगे उसे सेलेक्ट करें और फिर ओके पर क्लिक कर दें। तो इस तरह से आप नंबर को इंसर्ट कर सकते हैं या बुलेट का या बुलेट को इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ से इसे क्लोज कर दें। इस तरह से आप बुलेट्स और नंबरिंग को इंसर्ट कर सकते हैं।
अब आप पेज को लैंडस्केप और हेडर में आज की डेट और फुटर में पेज नंबर को इंसर्ट करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि हेडर और फुटर का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ। यहाँ पे क्लिक करें। अब इस बॉक्स के अंदर आप पेज लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब इस बॉक्स के अंदर आप हेडर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करें, क्योंकि सबसे पहले आपको हेडर इंसर्ट करना है। उसके बाद हेडर ऑन लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हेडर को इंसर्ट करने के समय आप इसके मार्जिन को भी सेट कर सकते हैं, जैसे कि लेफ्ट मार्जिन, राइट मार्जिन। आपको ध्यान देना है कि आपको हेडर का लेफ्ट मार्जिन रखना है या राइट मार, राइट मार्जिन। मान लीजिए अगर मुझे लेफ्ट मार्जिन रखना है या मुझे राइट मार्जिन रखना है तो मैं राइट वाले के इस बॉक्स पे क्लिक करूंगा, जैसे कि मार्जिन इसका बढ़ता जाएगा। अगर कम करना है तो नीचे वाले पे क्लिक करके मैं इसे कम कर दूंगा। उसके बाद अगर मुझे इसके स्पेस को बढ़ाना है तो मैं फिर यहाँ पे क्लिक करूंगा या यहाँ से इसके स्पेस को बढ़ा दूंगा और उसके बाद ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा, तो मेरा हेडर ऐसे इंसर्ट हो जाएगा। अब हमें इस हेडर के अंदर आज का डेट इंसर्ट करना है, तो इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को इंसर्ट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद फील्ड्स लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे, फिर उसके बाद डेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे और क्लिक कर देंगे, जिससे कि हेडर के अंदर आज का डेट इंसर्ट हो जाएगा। उसके बाद अब अपने पॉइंटर को राइटर के पेज के बीच में ऐसे लेकर आएंगे और क्लिक कर देंगे। उसके बाद अब आपको footer इंसर्ट करना है। इसके लिए आप अपने पॉइंटर को फिर से फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पे लेकर आएं, यहाँ पे क्लिक करें, उसके बाद पेज लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर आप अपने पॉइंटर को footer लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे क्लिक कर दें। उसके बाद अपने पॉइंटर को footer ऑन लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, क्लिक कर दें, जिससे कि बाकी सारे ऑप्शन हाईलाइट हो जाएंगे। Footer के अंदर भी आप इसके मार्जिन को सेट कर सकते हैं। मान लीजिए आपको footer के लेफ्ट मार्जिन को सेट करना है, बढ़ाना है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यह मार्जिन आपका बढ़ जाएगा ऐसे। अगर कम करना है तो इसे ऐसे कम कर सकते हैं। अगर इसके स्पेस को बढ़ाना है तो आप इसके स्पेस को बढ़ा सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि footer के हाइट का स्पेस भी बढ़े या हाइट भी बढ़े तो यहाँ से आप इसे बढ़ा सकते हैं और उसके बाद ओके पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका footer यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा पेज के नीचे। अभी ड्रैग करके या ड्रॉप डाउन के द्वारा इसे नीचे लेकर आए और आप footer को देख सकते हैं। क्योंकि आपको footer के अंदर पेज नंबर इंसर्ट करना है तो इसलिए आप सभी अपने पॉइंटर को इंसर्ट के अंदर लेकर आए, फील्ड्स पर क्लिक करें, उसके बाद पेज नंबर लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए और क्लिक कर दें, जिससे कि पेज नंबर यहाँ इंसर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप हेडर और footer का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप हेडर और footer के बॉक्स को छोटा और फिर पेज या पेज के कलर का बैकग्राउंड चेंज करके दिखाएं।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि पेज के बैकग्राउंड के कलर को कैसे चेंज करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को या आप अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें पूरा, उसके बाद फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, फिर पेज पर क्लिक कर दें जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप अपने पॉइंटर को बैकग्राउंड लिखे हुए ऑप्शन या टैब पर क्लिक कर दें, जैसे कि बैकग्राउंड के अंदर दो ऑप्शन आते हैं, कलर और एक ग्राफिक्स। इसके लिए यहाँ पे क्लिक करें, जैसे कि कलर और ग्राफिक आ जाएगा। क्योंकि हमें कलर चेंज करना है तो कलर को सेलेक्ट करेंगे और इसमें से कोई भी एक कलर को सेलेक्ट कर लेंगे।
और फिर ओके कर देंगे तो हमारे पेज पर वह कलर आ जाएगा। तो इस तरह से आप अपने पेज का कलर चेंज कर सकते हैं।
क्योंकि आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है। आप सभी अपने राइटर की फाइल को सेव करें किसी दूसरी जगह पर और उसे सेव करके दिखाएं। अब आप अपने कंप्यूटर को प्रॉपरली शट डाउन करें। आज की कक्षा में आपने फॉर्मेट मेनू के ऑप्शन जैसे कि फॉन्ट कलर, ओवरलाइनिंग, अंडरलाइनिंग और पैराग्राफ के कुछ ऑप्शन जैसे कि हेडर और फुटर, उसके बाद पेज सब मेनू का अभ्यास किया।